सब्स्राइब किजिए हमारी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस किजिए ताकि आप पास सकें लेटेश्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो सामसंग के कुछ डिवाइसे में निव साफ्ट्वेर अप्डेट सामसंग ने रोल आउट कर दिया है तो कौन-कौन से वो डिवाइसे के इतने साइच का अप्डेट फाइल क्या कुछ इंप्रूमेंट्स किया गया है क्या कुछ ने फीचर्स को आइड किया गया है सब कु सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिजेगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्यू शराब देख रहे हैं टिक दूस्त प्यू तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला अपडेट है Samsung F12 के लिए बात करें अगर अपडेट फाइल की तो 122 MB का अपडेट है December 2021 का security patch है और इस अपडेट में Samsung ने device की security को इंप्रूफ किया है साथ में device की stability को इंप्रूफ किया है bugs को fix किया गया है कुछ features को add किया गया है और device की performance को भी इंप्रूफ किया गया है तो अगर आप Samsung F12 वे device यूज करते हैं तो अपडेट कीजे अप अपडेट है A10 के लिए बात करें अपडेट फाइल की तो 196 MB का अपडेट है जनवारी 2022 का security patch मिल जाता है और इस अपडेट में Samsung ने device की security को इंप्रूफ किया गया है साथ में device की stability को इंप्रूफ किया गया है bugs को fix किया गया है कुछ features को add किया गया है और device की performance को भी इंप्र को परते हैं नेक्स्ट अपडेट की और तो अगला अपडेट है Samsung F22 के लिए बात करें अपडेट फाइल की तो 27 MB का अपडेट है November 2021 का security patch मिल जाता है और इस अपडेट में Samsung ने device की security को इंप्रूफ किया है साथ में device की stability को इंप्रूफ किया गया है bugs को fix किया गया है कुछ features को add किया गया है और device की performance को भी improve किया गया है तो अपडेट कीजे अपने device को तो यही था आज किस वीडियो में उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर देजेगा like channel पे अगर पहली बार आए तो channel को कर देजेगा subscribe मैं म